हेलो फ्रेंड्स माय फूर्ट कॉर्णर में आपका स्वागत है आज मैं आपके साथ मोदक की रेसिपी शेर करने जा रही हूं जो हम फूर फ्लेवर्स में बनाएंगे तो चलिए बनाना स्टॉप करते हैं मोदक बनाने के लिए म zor jetzt आधी कंटोडी चीनी हुई आधी कंटोड़ी है देसी घेली आप चाहे तो इस कोEX GU Film स्थीपी अचिर की मिक्स्टे को बार ही मिक्स करनें कि मिलक पवडर को हम एक साथ नहीं डालेंगे क्योंकि एक साथ डालने से इसमें लंग आ जाते हैं अब हम इसमें पिसी होई चीनी डाल देंगे चीनी आप अपनी टेश की कॉडिंग कम यह जादा कर सकते हैं मीलक पौडर वैसे मिठा होता है तो मैं इसमें चीनी हाफ कपी डाल रहे है अब ये मिक्स्टर अच्छे से मिक्स हो गया है इसे हम गैस पर पका लेंगे अब हम इसे गैस पर बिल्कुल लो फ्लेम पर एकदम डो बनने तक इसे पका लेंगे मिक्स्टस ठीक को न अब यह ने खता है लिए लिए जाटकर कर देगा अब यह मिक्स्टर द्यार करता है कि शुटकि अब कटाई छोड़ने स्थार्ड कर देगे मैं करें या गषे या तो यह अब कि आख षुटे को फड़़्ा करेंके तो यह थोड़ा जाएगा है मिक्सिर को फिला देंगे ताकि यह चल् lightning projets on water 가운데 आभी iículos ए जब से घंडा हो गया है आभ में मिक्सिर को 4 पर्ट में डिवाईट करूब ज़ी अब इसा मैंने इत्विश्य में इकली 4 पर्ट में डिवाईट करदी है अभर में अलग उस अलग उसे लिग दो है पान फ्लेवर का बनाने के लिए मैंने पान कायक पत्ता ले लिया है इसे हम मिक्सी में पीस लेंगे सबसे बहले हम पाइट वाला मुदक दिना लेंगे इसमें हम एक चुटकी हिलाइची रा रहेंगे यह मैंने थोड़े से कलर्फिल सौंफी है यह हम इसमें आपके लिए इसमें अपयों है अगर आपके लास हो तो आप डालें यह तो आप इसे स्ट भी कर सेखेंगे यह मोदक बुनाने के लिए बहने मोदक का सांचा ले लिया है इसे हम पहले घी से खोड़ा मीस करेंगे अब हम इसे वाइट वाला मिक्सचर फिल करेंगे अब इसमें पाक्तिका मिक्सचर उनदे फिल करेंगे अच्छे से यह देखिए कितना सुम्दव मोदग बन का तयार हो गया है इसी तरह से हम बापकी भी बना देंगे लंग खेसर अला बनाएंगे इसमें हम ने गुटिया थोड़ा सा खेसर भी होके रख दिया था यह मैं इसमें एड करते हैं मैंने सांचे को थोड़ा सा घी से अविर से ग्रीस कर लिए अब हम इसमें यलो एंड करेंगे एसमे मैंने थोड़ी सी फिलिंग एड कर लिए हम युसमें थोड़ा सा घ्राइ प्राइप बनामीट debat के Irish माधिक व्हें हम दोटोवां पान के पत्तों को ग्रेश कर दिया है अब हम पान वाले पूंतुक बनाएंगे यह ने थोड़े से पान के पत्ते लेएं इसमें हम थोड़ी से गुलकनल डाल देंगे यह अपने घर पर ही पनाई हुई है आप चाहे तो मार्केटब की गुलकन भी उज़स कर से एंड और भी are इसमें आभ करेंगे में बिल्कुल थोड़ा सा इसमें green mint light बढल डार देंगे और इसमेंのुश कर लेड़िए अब हम इसमें गुल कंद वाली फिलिंग डाल देंगे अब हम रोजवाला रेडी कर लेंगे थोड़ी सी गुल करने लेंगे और इसमें टोड़ी से ड्राइप करेंगे आप चाहे तो किसी भी फ्लेवर का बना सकते हैं उसमें कुछ भी फिलिंग कर सकते हैं जो भी आपको पसंद हो अब हम वाइप मिक्स्टर में थोड़ा सा पिंक फूट गलर ढाल देंगे और इसे लेस करेंगे जो जो पिंक फच्टर बनाया मैंने इसमेड कर देंगे थोड़ी सी अच्छे से अंदर तक प्रेस कर देंगे देखिए कितना संदर मोदग बनकर त्यार हो गया है अब हम इसे चांदी के वरक से डेकुरेट करेंगे यह मैंने मोदग को चांदी के वरक और ड्राइपूर से डेकुरेट कर दिया है मोदग को हम फ्रेज में रख देंगे यह अच्छे से से अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दमाना ना भूलें बेल आइकन दमाने से आपको मेरी ने डिश की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलें थेंक यू पर वाचिंग प्रेंग झाल